नमस्कार बच्चों, आज की कार्य पत्रिका हिंदी पाठमाला भाग छः, इसमें शिक्षाप्रद कहानी सच्ची शिक्षा हम worksheet टू कर रहे हैं। तो इसमें आपका जो शब्द ज्ञान है उसके लिए प्रश्न है, उसमें उचित समान अर्थ में सही का निशान लगाना है। जो सही है उसमें निशान लगाना है कि ये सही है और देखना क्या है कि समान अर्थ है या नहीं है। तो अनुमति होती है आज्ञा, यानी कि ये सही है। इसी तरह से आपको सारे सॉल्व करने हैं। आप ये सॉल्व करके व्हाट्सएप ग्रुप में मुझे screenshot भेज सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद देखो ये सारे आपको प्रश्न यहाँ पर मिल रहे हैं। यहाँ देख सकते हो आप, आनंद, खुशहाल, ईर्ष्या, दयालु, ये सारे शब्दों के हमें बताना है कि ये समान अर्थ में है या नहीं है। कोष्ठक में दूसरा हमारा प्रश्न है कि कोष्ठक में दिए गए शब्दों से वाक्य पूरे करने हैं। यहाँ देखो ये वाला साबित का हमें बताना है कि नंदिनी हमेशा दूसरे नंबर पर ही रहती है, इससे तो मैं ही उससे कैसी साबित होती हूँ, अच्छी साबित होती हूँ। यानी शब्दों के अर्थ से वाक्य पूरा करना है। नंदिनी उनकी हर तरह से मदद करने का प्रयास करती है, प्रयत्न के स्थान पर आप कर दो प्रयास। इसी तरह से आपको इन दोनों के भी जवाब बताने हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, देखो व्याकरण का, जिसमें सही विलोम पर गोला हमें लगाना है। तो शाम, सुबह, ऊंचा, नीचा, तो जो सही है उन पे हमें राउंड शेप में निशान लगाना है और ये सारे हमें सॉल्व करके screenshot भेजना है। ये आपकी worksheet है आज के लिए। और उसके बाद हमारा प्रश्न देखो, दिए गए मुहावरों का अर्थ लिखना है। खिल्ली उड़ाना, किसी का मजाक बनाना है। आंखें खोलना, यानी हमारी आंखें खोल देना, हमें किसी बात का पता चल जाना। नाक में दम करना, किसी को परेशान करना। आग बबूला होना, यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा होना। इन सब के हमें यहाँ पर अर्थ लिख करके बताने हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाएगा, मिलान कीजिए। यहाँ पर लड़कियाँ स्त्रीलिंग है, इसी तरह से आँख क्या है, हाथ, तसल्ली, अंग्रेजी, दोस्त, पेड़ और सड़क क्या है, झुंड क्या है, ये सब हमें बताना है। तो जो सही है उसे हमें इस तरह से मैचिंग करनी है।
यहाँ पर देखो, इस प्रश्न में वाक्यों में प्रयोग करना है, सहानुभूति का में वाक्य में प्रयोग करना है। परीक्षा में फेल हो जाने पर मोहन को रमेश से सहानुभूति हुई, इस तरह से मैं वाक्य में प्रयोग करके यहाँ पर बताना है। इसी तरह गृह कार्य शब्द का भी हमें प्रयोग करना है, व्यक्ति का प्रयोग करना है और विद्यार्थी का प्रयोग करना है। बहुत ही आसान है, आप आराम से कर सकते हो। उसके बाद देखो, यहाँ देखो, लेखन कार्य करेंगे हम। लेखन कार्य में पहला है, दिए गए वाक्यों में सही या गलत का निशान लगाना है। तो हमें इनमें से पढ़ करके सही या गलत के निशान लगाने हैं इधर इनमें। और दूसरा हमारा है अति लघुत्तर लिखिए, अनीता कैसी लड़की थी, अगली सुबह तक किसका मन बदल चुका था। और फिर ये है प्रश्न, इसमें लघु उत्तर लिखने हैं। अनीता के बारे में दो वाक्य लिखने हैं और अनीता ने अपने व्यवहार में बदलाव का क्या राज बताया। और साथ ही हमें लिखना है दीर्घ उत्तर, जिसमें आप विद्यालय किस उद्देश्य से जाते हैं, यानी कि हमें ये बताना है कि विद्यालय जाने का हमारा उद्देश्य क्या है, हम क्यों विद्यालय जाते हैं, किस कारण से विद्यालय जाते हैं। इस तरह की वर्कशीट सॉल्व करने से आप आसानी से सभी प्रश्नों के जवाब दे पाओगे। यहाँ पर देखो, लेखन कार्य की बात कर रहे हैं, यानी राइटिंग टास्क जो है, इसमें सच्ची शिक्षा का अर्थ बताते हुए अपने मित्र को पत्र लिखना है। इन सभी के जवाब आपको मेरे अन्य वीडियोस में मिल जाएँगे। तो देखो, सच्ची शिक्षा का अर्थ बताते हुए मित्र को पत्र लिखना है हमें, यहाँ पर उसे संबोधित करना है। फिर यहाँ हमें बताना है कि सच्ची शिक्षा का क्या अर्थ है, क्या मीनिंग है, हमें वास्तव में शिक्षा क्यों प्राप्त करनी चाहिए, उससे हमारे जीवन में क्या अच्छी बातें होने वाली हैं, क्या अच्छे कार्य होने वाले हैं, क्या उद्देश्य होता है सच्ची शिक्षा का, ये सब हमें इस पत्र में बताना है, पत्र लिखना है मित्र को। उसके बाद हमारा लेखांश बोध जो है, यह प्रश्न आता है, इसमें आपको यह पढ़ना है। ये सारा पढ़ करके सही भोजन मिल जाए तो रोग पास नहीं फटक सकते। सही भोजन वह है जो ठीक समय पर ठीक मात्रा में किया जाए। अब इस पैराग्राफ को हमें बहुत ध्यान से पढ़ना है और हमें बताना क्या है, बताना ये है कि उचित बहुवचन रूप में सही निशान लगाना है कि क्या ये इसका सही बहुवचन है या नहीं है। अगर सही है तो हमें राइट का निशान लगाना है। हड्डी का हड्डियाँ हैं तो ये सही है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि ये सही है या नहीं है।
नेक्स्ट हमारा विलोम शब्द से मिलान कीजिए। अब हमें ये बताना है कि सही विलोम शब्द कौन सा है, जैसे लाभदायक का हानिकारक है। इसी तरह से इन तीनों के आप खुद बताएँ और मुझे कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हो, screenshot लेकर के भी आप मुझे सेंड कर सकते हो व्हाट्सएप ग्रुप में। उसके बाद देखो प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं कि सही भोजन किसे कहा गया। अभी हमने पैराग्राफ पढ़ा, उसमें आया था सही भोजन किसे कहा गया और शीतल पेय से क्या हानि होती है, यानी कोल्ड ड्रिंक पीने से में क्या नुकसान होते हैं, और वो सब हमें यहाँ पर बताना है। ये सारे प्रश्न इस पैराग्राफ में आए हैं जो आपने अभी देखा। यहाँ देखो, सही भोजन वह है जो ठीक समय पर ठीक मात्रा में कर लिया जाए और जिसमें भोज्य पदार्थों में संतुलन हो और जो सुपाच्य हो, अच्छे से पचने वाला भी हो, हमें अच्छे से भोजन पच जाए, ऐसा भोजन जो है अच्छा कहा गया है। ये लेखांश बोध हो गया हमारा, कंप्रिहेंशन पैसेज हो गया। और आज की वर्कशीट बस इतने ही अभी तक। और भी वर्कशीट्स जो हैं आपको चैनल पर मिल जाएंगी और सभी पाठ जो हैं वो भी मिल जाएंगे। इसके अलावा भी जो आपको पाठ पढ़ना है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो आप।